SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय माँ सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 17 दिसंबर 2022 का दिन है और आज है शनिवार। इस वीकेंड स्पेशल वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। आने वाले हफ्ते की हम तैयारी कर रहे हैं तो एक पेन पेपर साथ लेकर बैठिए, बहुत ज़रूरी है ताकि जो भी कुछ मैं बता रहा हूं आप उनको नोट कर सकें और सेल्फ एनालिसिस के साथ आप उसको समझ सकें कि इन लेवल्स का क्या रेलेवेंस हो सकता है आने वाले हफ्ते के लिए। मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि मैं आपको सही पिक्चर दिखाऊं, सही लेवल्स के बारे में बताऊं। अगर आप फंसे हैं तो आपको हिम्मत दूं। अगर आपसे कोई ट्रेड गलत हो गई है या कोई ट्रेड ऐसी आप करने की सोच रहे हैं जो गलत हो सकती है तो लेवल्स के माध्यम से उसमें आपकी मैं हेल्प कर सकूं। और यही हमारा उद्देश्य रहता है। अगर आपको हमारा उद्देश्य पसंद आ रहा है, आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो इनको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत मेहनत करते हैं हम कंटेंट आप तक लाने के लिए और आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो दोस्तों इस इस वीडियो में हम बात करेंगे सोने के बारे में। GOLD में मुझे लगता है अभी भी सबसे बड़ा सरप्राइज आना बाकी है। बड़ी चाल की तैयारी है। क्या है वो, क्या सरप्राइज आ सकता है? देखिए, अगर मैं फंडामेंटल फ्रंट पे बात करूं तो आप सबको पता है कि जो फेड का आउटकम आया है, जो फेड का आउटकम आया है पिछले हफ्ते में, उससे मार्केट में एक नेगेटिव मूवमेंट देखने के लिए मिली है। और ये जो नेगेटिव मूवमेंट है वो अक्रॉस द बोर्ड हुई है, चाहे वो क्रिप्टो हो, चाहे वो इक्विटी हो और चाहे वो कमोडिटी हो, हर तरफ हमें एक नेगेटिव मूवमेंट आते हुए दिखाई दी। वहीं ट्यूसडे को जब सीपीआई का डेटा आया था तो हमें सब में एक पॉजिटिव मूवमेंट आते हुए दिखी थी। तो ये पॉजिटिव मूवमेंट नेगेटिव मूवमेंट में कन्वर्ट हो गई। जी हाँ, ये पॉजिटिव मूवमेंट नेगेटिव मूवमेंट में कन्वर्ट हो गई। जो भी तेजी हमें बनती हुई दिखी थी, जो भी हमें पॉजिटिविटी बनती हुई दिखी थी कब, सीपीआई पे, वो सारी पॉजिटिविटी हमें वापस नेगेटिव होते दिखे। और ऐसा कमोडिटीज में भी किसी एक चीज में नहीं, लगभग लगभग सब में हुआ है। चाहे हम बुलियंस की बात कर लें, चाहे हम, चाहे हम बात करें एनर्जी की, चाहे हम बात करें मेटल्स की, लगभग लगभग सब में ऐसा ही होता हुआ, कुछ एक आध कमोडिटी ने अगर ट्रेंड डिफाई किया हो तो किया हो, नहीं तो अक्रॉस द बोर्ड इसी तरह से होता हुआ दिखाई दिया। और उसकी वजह है, देखिए वजह समझिए, अब जो इंटरेस्ट रेट है वो 4.5% हो गया है, ठीक है, 4.5 बेसिस पॉइंट या परसेंट कहिए, जिसमें जो इंक्रीज हुआ है वो 0.5 का ही हुआ है। ये फर्स्ट इंक्रीज है। उससे पहले चार बार 0.75 का इंक्रीमेंट देखने के लिए मिला, तो इसके मुकाबले ये 0.25 कम है। लेकिन ये तो चीज हुई पॉजिटिव। अब नेगेटिव क्या हुआ? नेगेटिव हुआ है जो फेड की कमेंट्री आई है। साफ साफ फेड ने ये बात कह दी है कि जो फ्यूचर का डिसीजन है उसको लेकर वो मना नहीं कर रहे हैं, वो पूरा का पूरा डिपेंड करेगा डेटा पे, सीपीआई और बाकी जो और एडिशनल डेटा निकल कर आएंगे उस पर डिपेंड करेगा। अभी वो ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि जो इंटरेस्ट रेट हाइक है वो खत्म कर दिए जाएंगे। और ये चीज मार्केट को नेगेटिव लगी। मार्केट को उम्मीद थी कि 0.5 के बाद अब फेड कहेगा कि हम धीरे-धीरे जो इंटरेस्ट रेट हाइक्स हैं उनको खत्म करेंगे। आप सबको पता है कि अगर इंटरेस्ट रेट में हाइक होता है तो कमोडिटीज के लिए वो नेगेटिव है, क्योंकि वो डॉलर के लिए पॉजिटिव होता है। जब डॉलर इंडेक्स बढ़ेगा तो कमोडिटीज के प्राइसेस जनरली नीचे आएंगे, बिकॉज उनको होल्ड करना महंगा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आप समझ गए जो फंडामेंटल्स थे। अब एक बार जरा टेक्निकल फ्रंट पे देख लेते हैं, मार्केट को देख लेते हैं कि क्या सिचुएशन बना है। देखिए इस, इन दो कैंडल्स पे केवल ध्यान दीजिए, ये कैंडल और ये कैंडल, लगभग लगभग इस कैंडल की ये कैंडल अपोजिट है, रिवर्स कैंडल है। तो वीकली मूवमेंट को अगर मैं पकड़ूं तो 55,047 का हाई लगा सीपीआई डेटा वाले दिन, और जो लो लगा वो 53,880 का लगा, 54,324 25 पे मार्केट बंद हुई। तो अगर हम हाई से देखें तो मार्केट 700 पॉइंट नीचे बंद हुई है। और अगर हम लो से देखें तो मार्केट लगभग लगभग 450 पॉइंट्स अप बंद हुई है। तो अगर कहा जाए कि मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव बंद हुई है तो गलत नहीं होगा। एक रिकवरी जरूर हमें बॉटम से देखने के लिए मिली, बट ओवरऑल जो क्लोजिंग है वो नेगेटिव हुई है। अगर हम डेली चार्ट को खोलते हैं और डेली चार्ट में लास्ट पांच दिन की मूवमेंट को पकड़ते हैं, यानी कि वीकली, देखिए ये है लास्ट पांच दिन की मूवमेंट, ठीक है। ये ये है first candle, second candle, third candle, fourth candle, fifth candle. अगर आप फर्स्ट कैंडल देखेंगे मंडे की तो एक लो से शुरुआत करी, ट्यूसडे को एक हाई बना, वेडनेसडे वो हाई ब्रेक नहीं हुआ, थर्सडे को मार्केट ने एक लो क्रिएट किया और फ्राइडे को मार्केट लो से तीन चार सौ पॉइंट ऊपर बंद होते हुए दिखाई दिया। मुझे क्या लगता है कि मंडे को या ट्यूसडे को मार्केट अगर चौवन हजार पांच सौ सत्तर के ऊपर नहीं बंद हो पाया, इसके ऊपर अगर नहीं बंद हो पाया, समझिएगा जो मैं कहना चाह रहा हूं, तो आपको मंडे या ट्यूसडे में 53,800 टेस्ट होता हुआ दिखेगा। 53,800 इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट यहां होल्ड हो जाती है, अब एक बार सब डिलीट कर देते हैं और आपको दिखाते हैं कि इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए ब्रेकआउट को पहले समझते हैं कि एक्चुअल ब्रेकआउट हमें मार्केट में मिला कहां से। ये मिला है हमें एक्चुअल ब्रेकआउट, ये 53,200 तक। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि मार्केट एक बार 53,200 को टेस्ट करे, बट 53,200 को टेस्ट करने की एक ही कंडीशन है। ये जो कैंडल आप देख रहे हैं ना, ये सिंगल कैंडल थी जो मार्केट को 1000 पॉइंट इसने उस दिन दिया था। अब यहां पर ये कंडीशन है कि ये वाली जो कैंडल है, ये जो कैंडल बन रही है, ये सॉरी एक डेली कैंडल मुझे इसके नीचे क्लोज चाहिए। 53,770 के नीचे अगर कैंडल क्लोज मिलती है तो बहुत प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट 53,400, समझिएगा मेरी बात, 53,400 और 53,100 को टेस्ट कर लेगी। मतलब ये जो जोन मैंने क्रिएट किया है इसको टेस्ट कर लेगी। कंडीशन केवल एक है कि 53,770 के नीचे हमें क्लोजिंग मिलनी चाहिए। तो बहुत बड़ी बात नहीं है कि 53,400 और 100 इमीडिएटली टेस्ट हो जाए। अगर हम पॉजिटिव बात करें कि मार्केट में ऊपर हमें पॉजिटिविटी कहाँ देखने के लिए मिलेगी, यानी कि कहाँ जाके हम कह सकते हैं कि एक बुलिश पैटर्न बनना शुरू हो जाएगा या आप बुलिश हो सकते हैं, तो उसके लिए आप 54,570 को प्लीज वॉच करिएगा। 54,570 को वॉच करिएगा। 54,570 के ऊपर क्लोजिंग एक पॉजिटिव साइन मार्केट के लिए हो सकता है। अभी तो 54,400 को होल्ड नहीं कर पाया GOLD, तो ये भी हो सकता है कि मंडे के दिन आपको GOLD में एक गैप डाउन ओपनिंग भी होते हुए दिखाई दे सकती है। और याद रखिए, अगर गैप डाउन ओपनिंग इस बॉडी के नीचे, ये जो बॉडी आपको जहां पर क्लोजिंग दिख रही है इसके नीचे होती है और मार्केट अगर ओपन हाई सेम रखता है, तो हो सकता है हमें कि मंडे को तिरपन हजार आठ सौ नौ सौ के लेवल्स भी टेस्ट होते हुए दिखाई दे जाएं। मंडे ट्यूसडे को हमें एक कमजोरी दिखे, वेडनेसडे थर्सडे को थोड़ी रिकवरी दिखे और फिर फ्राइडे एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड डिसाइडिंग डे बन जाएगा। बट मंडे की ओपनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मंडे की ओपनिंग आप देखिएगा। रेजिस्टेंस मैंने आपको दे दिए हैं, सपोर्ट्स मैंने आपको दे दिए हैं, उनका आपको विशेष ध्यान रखना है। अब हम कुछ जरा एसएमए और ईएमए के बेसिस पर देख लेते हैं। दोस्तों, एक ट्रेंड शिफ्ट लेवल जो निकल कर आएगा on the basis of EMA and SMA. देखिए, जो सिंपल मूविंग एवरेज है वो आ रहा है 52,100 के आसपास, बहुत नीचे है। वहीं पर जो, जो ईएमए आ रहा है 50 डेज का, वो निकल कर आ रहा है 52,500 के आसपास। वजह यह है कि मार्केट ने एक तेज मूवमेंट हमें अपसाइड की तरफ दिखाई है। उससे पहले जो सपोर्ट्स निकल कर आ रहे हैं उनको भी एक बार समझ लीजिए, वो समझना बहुत जरूरी है। 53,880, 53,470, उसके नीचे 53,470 के नीचे अभी कोई एमा के हिसाब से सपोर्ट नहीं है। स्ट्रेट फॉरवर्ड नीचे में 52,470 तक के लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। मैं ओवरऑल अगर बायसनेस की बात करूं, ओवरऑल अगर आपको मैं बताऊं कि अभी मुझे क्या ट्रेंड दिखता है, तो मैंने कहा फिफ्टी, 54,570 को, 54,570 को क्लोजिंग बेसिस पर वॉच करिए, उसको देखिए कि 54,570 मार्केट तोड़ पा रहा है या नहीं तोड़ पा रहा है। नहीं तोड़ पा रहा है आपको डिप मिल जाएगा। अगर आप नीचे सेलिंग में फंसे हुए हैं तिरपन हजार, बावन हजार आठ सौ, पांच सौ, अगर एक मौका मिलता है आपके रेट पर मार्केट आती है तो एक बार एग्जिट करके किनारे हो जाइए, एक बार एग्जिट करके किनारे हो जाइए। अगर मैं डेली बेसिस पर सपोर्ट की बात करूं तो 53,770 मैंने बता दिया। वीकली बेसिस पर बात करूं तो 52,200 तक के जो लेवल्स हैं, जो मौके हैं वो मार्केट के लिए खुले हुए हैं, बट उसके लिए मुझे एक कॉन्फर्मेशन कैंडल चाहिए होगी, वो जब नेक्स्ट वीक में बनेगी तो पता लगेगा। ये वाली जो ये कैंडल है यहाँ तक सपोर्ट लेने आ सकती है, थोड़ा सा ये ऊपर जाएगा सपोर्ट धीरे धीरे, बट हो सकता है कि ये जो पॉइंट था ना, ये एक ये ब्रेकआउट का पॉइंट था। हो सकता है कि मार्केट अपने ब्रेकआउट पॉइंट को एक बार टेस्ट करने के लिए आ जाए। तो ये है दोस्तों GOLD की कहानी, बहुत इफ बट हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कोई भी डिसीजन लेने से पहले, कोई भी ट्रेड करने से पहले इवेल्युएट कर लीजिएगा सिचुएशन को, सेल्फ एनालिसिस ज़रूर कर लीजिएगा, कंसल्ट कर लीजिएगा अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र को। मुझे जो लेवल्स इंपॉर्टेंट दिखे मैंने आपको बता दिए अपने एक्सपीरियंस के आधार पर। पिछले हफ्ते भी मैंने जो लेवल आपको बताए थे पिछले वीडियो में, लगभग लगभग मार्केट उसी बीच में रही। SILVER के अंदर भी मार्केट हमें वहीं देखने के लिए मिली, जबकि इतने न्यूज़ आया, डेटा आया, उसके बावजूद भी वो लेवल्स टूटते हुए नहीं दिखे। मंडे ट्यूसडे का दिन क्रूशियल होगा सेलिंग के हिसाब से, वेडनेसडे थर्सडे रिकवरी के हिसाब से, और फ्राइडे ट्रेंड डिसाइड करेगा कि नेक्स्ट वीक मार्केट किधर की तरफ जाएगी। तो ये है वीडियो, अच्छा लगा हो तो इसे like, share, subscribe. Gold silver पे मेरा सबसे ज़्यादा एम्फेसिस रहता है, तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ कमेंट में मुझे बताइएगा कि और किसका किसका वीडियो आप देखना चाहते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा उसका वीडियो जल्द से जल्द जल्द आपके लिए लेकर आऊं। SILVER मैंने पोस्ट कर दिया है, तो जाकर SILVER को चेक कर लीजिएगा। वहां पर भी अगर कुछ अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करिएगा, कोई शिकायत हो वो भी बताइएगा, कुछ ऐड करना चाहते हो वो भी बताइएगा। अब आज्ञा, आदेश और आशीर्वाद दीजिए। बहुत जल्दी एक नए वीडियो में आपसे जुड़ूंगा, मिलूंगा। कौन से डेटा आने वाले हैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। मंडे को क्या हो सकता है GOLD SILVER में, उस पर भी वीडियो लेकर आऊंगा। तो बहुत से वीडियो आने हैं, बस आपका लाइक मिलता रहे और कुछ नहीं चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।